हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? पढ़ाई अच्छी चल रही होगी। पिछले वाले लेक्चर में हमने वॉर्नर्स थ्योरी की बात की थी, आज हमें वीबीटी की बात करनी है। किसकी? वीबीटी। वीबीटी का मतलब क्या होता है? VALENCE BOND THEORY। क्या बात करनी है हमें वीबीटी की? VALENCE BOND THEORY। ठीक है, अब इन्होंने बात की स्टार्टिंग में बॉन्डिंग की, कि जो, अ, मेटल है और जो लिगेंड है उनके बीच में बॉन्डिंग किस तरीके की है, क्योंकि आप कोई मेटल ले रहे हैं और उसमें आप लिगेंड बना रहे हैं। ठीक है, आपने अमोनिया ली, आप ऑक्टाहेड्रल में बना रहे हो और यहाँ पे आपने थ्री पॉजिटिव में लिया है। ठीक है, तो ये जो मेटल है और जो लिगेंड है उनके बीच की बॉन्डिंग कैसी है वो बात चल रही है। तो वीबीटी ने सिंपल एक अप्रोच मानी। क्या अप्रोच मानी कि जो लिगेंड है तो वो मेटल को अपने लोन पेयर डोनेट करता है, तब अपने जो भी हैं, जो उसके पास इलेक्ट्रॉन्स हैं वो तब किसको डोनेट करते हैं? मेटल को। तो वो जो अट्रैक्शन होती है वही उसकी बॉन्डिंग का कारण होती है। ठीक है, तो इसके लिए क्या-क्या चीज़ें चाहिए वो वीबीटी ने बताया कि मेटल के पहली बात तो जो ऑर्बिटल्स हैं, जितने भी लोन पेयर वो लिगेंड से लेगा उतने ऑर्बिटल उसके खाली होने चाहिए। ठीक है, और जैसे, आ, आप कह रहे हैं मान लीजिए यहाँ पे मुझे छः ऑर्बिटल खाली करने हैं, कितने? छः ऑर्बिटल खाली करने हैं। तो अब ये जितने भी ऑर्बिटल होंगे वो हाइब्रिड होने ज़रूरी हैं। कैसे बच्चों? हाइब्रिड होने ज़रूरी हैं। हाइब्रिड का मतलब क्या होता है? जिन ऑर्बिटल्स की एनर्जी क्या हो, सेम हो। क्या होनी चाहिए बच्चे? एनर्जी सेम होनी चाहिए। मान लो अब आपके पास है एक तो डी के पांच ऑर्बिटल हो गए, फिर आपके पास एस के हो गए एक ऑर्बिटल, और फिर आपके पास पी के हो गए। ठीक है, तो यही चीज़ किसने बोली है? वीबीटी ने, कि जो ऑर्बिटल होने चाहिए वो हाइब्रिड होने चाहिए। मतलब ऐसा नहीं है क्योंकि एस की एनर्जी अलग होती है, पी की अलग होती है और डी वालों की अलग होती है, तो उसने बोला जो ऑर्बिटल होने चाहिए वो कैसे होने चाहिए? हाइब्रिड ऑर्बिटल होने चाहिए। तो वही हमें बात करना है, आपको हाइब्रिडाइजेशन निकालनी है, यहाँ पे मैग्नेटिक मोमेंट निकालना है, आपको स्पिन निकालनी है, और स्पिन मल्टीप्लिसिटी और मैग्नेटिक मोमेंट कितनी होगी और मैग्नेटिक कैरेक्टर कैसा होगा, तो वो सारी चीज़ें हमें निकालनी है। तो बच्चों आपको एक चीज़ और पता होनी चाहिए, जो लिगेंड्स हैं अपने पास, क्या जो लिगेंड्स हैं उनका नेचर और आपको पता होना चाहिए। नेचर कैसे? डोनेट तो करते हैं वो तो हमें पता है कि लेविस बेस होते हैं, पर आपको ये पता होनी चाहिए कि भाई लिगेंड एक स्ट्रॉन्ग लिगेंड होती है और एक होती है वीक लिगेंड। क्या होती है बच्चों? वीक लिगेंड्स। स्ट्रॉन्ग वो होती है जो अपने इलेक्ट्रॉन फटाफट डोनेट कर दे, उनके पास इलेक्ट्रॉन है, डोनेट फटाफट डोनेट कर दे। वीक क्या होंगी? जो डोनेट नहीं करेंगी। जैसे आपके पास जितनी भी कार्बन कंटेनिंग लिगेंड होंगी वो स्ट्रॉन्ग लिगेंड होंगी। कैसी होंगी? स्ट्रॉन्ग होंगी, क्योंकि देखो एक कार्बन की है, एक नाइट्रोजन की है और ऑक्सीजन की है। क्या ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉन डोनेट करना चाहेगा? बिल्कुल नहीं चाहेगा। मतलब ये कैसा लिगेंड होगा? एक वीक लिगेंड। तो कार्बन तो सबसे लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव है ना, तो जितनी भी लिगेंड कार्बन कंटेनिंग होंगी वो स्ट्रॉन्ग लिगेंड्स मानी जाती हैं। फिर क्या है? जो नाइट्रोजन वाली हैं, फिर क्या है? जो ऑक्सीजन वाली हैं। इतनी बात समझ। तो इसीलिए एक ऑर्डर बनाया गया था जिसको हम स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज बोलते हैं बच्चों। क्या बोलते हैं? स्पेक्ट्रो लिखो, स्पेक्ट्रो, स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज, ठीक है। तो बच्चों वैसे तो ये कंसेप्ट सीएफटी में आया था, ये VBT थ्योरी पढ़ रहे हैं, पर ये कौन सी में आया था? सीएफटी में, क्रिस्टल फील्ड थ्योरी में आया था। पर यहाँ हम यूज़ करेंगे, मतलब ये बाद में डिस्कवर हुआ होगा, पर हम यहाँ पे यूज़ करेंगे, इसी वजह से हम पहले ही कर रहे हैं। तो स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज़ क्या होती है? एक अरेंजमेंट है, एक ऑर्डर है किसका? लिगेंड्स का। अब उसको क्या कर सकते हैं, मतलब पहले आप वीक लिगेंड रख सकते हैं, वीक से कहाँ तक? स्ट्रॉन्ग लिगेंड का, ठीक है। तो ये एक ऑर्डर है स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज। ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज क्या है। तो ये एक ऑर्डर है जिसकी वजह ये क्या है, मतलब पहले वीक लिगेंड होगी, वीक से फिर स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग ऐसे लिगेंड रखी जाती हैं। तो आपको क्या क्या याद रखनी है अब वो देखो। देखो आपको इतना याद है ना, देखो सबसे लास्ट में होते हैं हेलोजन्स बच्चे, क्या होते हैं? हेलोजन्स, ठीक है। वो तो बिल्कुल देना पसंद नहीं करेंगे, मतलब आयोडीन है, आई नेगेटिव, नेगेटिव है, ध्यान रखना, सिर्फ आयोडीन में और नेगेटिव में फ़र्क होता है, इतना समझते हैं हम। आयोडीन है, फिर उससे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाता है बी आर, क्या हो जाता है? बी आर, बी आर से स्ट्रॉन्ग होता है फिर एस टू नेगेटिव, सल्फर का टू नेगेटिव, फिर क्या होता है? एस सी एन, क्या है? थायोसाइनाइड, एस सी एन, उससे स्ट्रॉन्ग होता है बच्चों क्लोरीन, और फिर कौन होता है? फ्लोरीन, ठीक है। फिर कौन होगा? फ्लोरीन। फ्लोरीन के बाद होता है ओ एच नेगेटिव हाइड्रोक्साइड, ठीक है। पहले हेलोजन आ गए, अब ऑक्सीजन वालों की बारी आ गई, फिर होता है इसमें C two O four two negative, ये कौन है अपना? ऑक्सोलेट आयन, ठीक है। ऑक्सीजन देता है, यहाँ कार्बन का लेना देना नहीं है, ऑक्सीजन देता है, ठीक है, ऑक्सोलेट आयन। फिर क्या आता है बच्चों? O two negative, O two negative, उसके बाद आएगा, इसके बाद ओ टू नेगेटिव के बाद आएगा कौन बच गया? ऑक्सीजन का पानी बच गया, तो फिर पानी आएगा, पानी के बाद लिखो N C S, N C S two negative, फिर क्या है? अमोनिया। अब नाइट्रोजन वालों की बारी आ गई, अमोनिया के बाद होता है ई एन, ई एन क्या है? इथाइनाइल डायमीन। ई एन के बाद बच्चों आता है एन ओ टू नेगेटिव, क्या है? एन ओ टू नेगेटिव, और फिर क्या है? सी एन, फिर क्या आता है? सी एन, और सी एन के बाद आता है सी ओ, ठीक है। तो कार्बन वाली लिगेंड सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती हैं, तो ये ऑर्डर आपको याद रखना है, ठीक है। देखो आपको इतना तो पता ही है कि भाई ये सारे हेलोजन हैं, यहाँ पे आ जाता है फ्लोरीन, ठीक है, ये नेगेटिव है, F negative, C L negative, ये ध्यान रखना, ठीक है। तो ये सारे लिगेंड हैं, मतलब ये ऑर्डर तो आपको याद रहेगा, बीच में सल्फर आ जाता है, सल्फर, फिर एस सी एन, और इसमें ये O H negative, oxalate ion, फिर ये सारे ऑक्सीजन की हैं, फिर नाइट्रोजन की स्टार्ट हो जाती हैं, ठीक है। आपको ये याद कर लेना भाई, पहले हेलोजन्स के हैं, फिर सारे ऑक्सीजन के, ऑक्सीजन में कौन कौन आ गया? O H negative, oxalate ion, O two negative और पानी, ठीक है। फिर ये नाइट्रोजन की है चार, और फिर ये दो कार्बन की आपको याद करनी है, सी एन और सी ओ। तो सबसे स्ट्रॉन्ग लिगेंड कौन हुई? सी ओ, और सबसे वीक लिगेंड क्या हुई? आई नेगेटिव। अब देखेंगे कि हमने क्यों पढ़ी है, क्यों याद की है, ठीक है। एक क्वेश्चन लिखिए, अभी स्टार्ट करिए।
आपके पास क्रोमियम है, ठीक है, आपके पास क्या है, क्रोमियम है और उसकी लिगेंड है अमोनिया, ठीक है, और ये सिक्स हैं और चार्ज है यहाँ पे थ्री पॉजिटिव, ठीक है ना। अब देखो क्रोमियम के एटॉमिक नंबर बताओ कितना होता है, चौबीस होता है, हमें पता है। ऑक्सीडेशन स्टेट निकालिए, देखो ये न्यूट्रल लिगेंड है तो जो उसके ऊपर चार्ज होता है कॉम्प्लेक्स के ऊपर वही चार्ज किसका होगा, मेटल का, ठीक है। तो थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट किसकी आ गई, क्रोमियम की थ्री प्लस आ गई, ठीक है, थ्री। तो इसके एक बार कॉन्फ़िगरेशन लिखिए, कितनी आ जाएगी, थ्री डी फाइव और फोर एस वन, यही है। अब इसमें से तीन इलेक्ट्रॉन बाहर निकाल दीजिए, निकालें कितने हैं, एक ये है और दो यहाँ से निकाल दो तो थ्री डी थ्री। अब इसको भर लो, ठीक है, आप डी ऑर्बिटल बनाओ एक बारी, ये डी आपने बनाया, इसमें कितने ऑर्बिटल होते हैं, पाँच होते हैं, बना लिए, तीनों के तीनों भर दो एक बारी, ये तीन इलेक्ट्रॉन हमने भर दिए, ठीक है। अब यहाँ आपको करना क्या है, अब कितनी लिगेंड है, सिक्स लिगेंड्स हैं, कितनी है, सिक्स। एक लिगेंड दो इलेक्ट्रॉन देती है, छः कितने देगी, बारह देगी। तो अब आपको बारह बारह देने वाली है इलेक्ट्रॉन, तो आपको ऑर्बिटल कितने खाली चाहिए, छः ऑर्बिटल खाली चाहिए। क्यों, क्योंकि एक ऑर्बिटल में दो इलेक्ट्रॉन आ जाते हैं। तो करिए अब खाली, देखो दो तो यहाँ पे हैं और एक यहाँ पे आएगा किसका, एस का, और यहाँ पे आगे क्या आ जाएगा, फोर पी, ठीक है। तो तीन इसके, तो दो ये, तीन चार पाँच और छः, इतना हमें पता है, ये पहले वाले लेक्चर्स में भी बहुत बार हो चुका है। तो अब आप क्या करें, ये भरना शुरू करें, ठीक है। ये दो इलेक्ट्रॉन यहाँ डाल दिए, दो यहाँ, तो बारह इलेक्ट्रॉन हम यहाँ पे फिल कर देंगे। एक बार हाइब्रिडाइजेशन निकालिए कितनी होगी इनकी, हाइब्रिडाइजेशन कितनी हो गई, डी टू, और ये क्या है, S P three, D two S P three यहाँ पे हाइब्रिडाइजेशन बन गई है। अब देखो क्या यहाँ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, बिल्कुल है। तो ये क्या एक मैग्नेटिक इसका कोई नेचर होगा, पैरामैग्नेटिक होगा कि डायमैग्नेटिक होगा, पैरा होगा, कैसा होगा, पैरामैग्नेटिक, क्योंकि अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है। अब आपको क्या निकालनी है इसकी मैग्नेटिक मोमेंट, बताओ मैग्नेटिक मोमेंट कैसे निकालते हो आप, कैसे निकालते हो, N into N plus two और अंडर दी रूट, ऐसे ही निकालते हैं। एन क्या बच्चों, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, क्या है, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन। अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितने हैं, तीन, तो यहाँ पे तीन करो इंटू थ्री प्लस टू और अंडर रूट टू, ठीक है। अब इसको सॉल्व करेंगे। मैंने आपको एक ट्रिक बताई थी कि जितने अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होते हैं, मान लीजिए यहाँ पे अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन तीन है, तो कितना लिख दोगे, थ्री पॉइंट नाइन या थ्री पॉइंट एट उसकी मैग्नेटिक मोमेंट आएगी, ठीक है। बात समझ गए ना। अगर तीन इलेक्ट्रॉन, अगर दो इलेक्ट्रॉन होते तो लिख देते टू पॉइंट नाइन या टू पॉइंट एट, ठीक है, और एक इलेक्ट्रॉन होता तो कितना लिख देते, 1.8 या 1.9। ठीक है, फॉर्मूला आप यही पुट कर देंगे कि एन, एन प्लस टू, और ये आपकी मैग्नेटिक मोमेंट ऐसे आ जाएगी। जितने अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हैं उसमें पॉइंट लगा के 8 लिख दीजिए या 9 लिख दीजिए। अब ये मत करना कि एक भी अन-, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है नहीं और 0.8 उसकी मैग्नेटिक मोमेंट लिख दो, ठीक है, ऐसा नहीं करना है, समझ गए। अब मैंने बोला था कि स्पिन मल्टीप्लिसिटी क्या होती है बच्चों, स्पिन बोलो, स्पिन मल्टीप्लिसिटी, मल्टीप्लिसिटी अब वो निकाली जाती है टू एस प्लस वन से, two S plus one. S क्या है, स्पिन है। स्पिन कैसी होती है भाई, जैसे एक इलेक्ट्रॉन की स्पिन हाफ होती है, एक इलेक्ट्रॉन की स्पिन हाफ होती है, दूसरे इलेक्ट्रॉन की भी स्पिन हाफ है, तीसरे की भी हाफ है, ठीक है। तो ये एस की वैल्यू हो जाएगी, इन तीनों को प्लस कर लेना, ये किसकी वैल्यू हो जाएगी, एस की। ये तो सिर्फ स्पिन है, ये तो सिर्फ क्या है बच्चों, स्पिन। हमें पता करनी है स्पिन मल्टीप्लिसिटी। तो आप क्या करेंगे, ये 2 और ये आप स्पिन इनकी ऐड कर लेंगे भाई, plus half plus half plus half कितना, 1, ठीक है। तो ये इसकी क्या आ जाएगी, स्पिन मल्टीप्लिसिटी। और वो वैल्यू क्या आ गई, इसकी भी एक छोटी सी ट्रिक है, जितने अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे, जितने अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे उसमें एक जोड़ लीजिए, 3 है तो 4 इसकी क्या आ जाएगी, स्पिन मल्टीप्लिसिटी। समझ गए, जितने अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हैं उसमें एक और ऐड कर दीजिए, एक ऐड कर दीजिए, वो हो जाएगी उसकी स्पिन मल्टीप्लिसिटी। सिर्फ ओनली स्पिन पूछे तो देखो ये भी हाफ, ये हाफ और ये भी हाफ, ठीक है, बात समझ गए। चलो आपको कुछ काम की बातें बताते हैं। और आपको ये पता है ये जो स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज लिखवाई है अभी, ये क्यों लिखवाई गई है, इनको भी ध्यान से समझना। देखो अमोनिया तक, अमोनिया तक ये जितने भी पीछे रह गए ये सारे वीक लिगेंड माने जाते हैं। अमोनिया भी और ये सारे पीछे जितने लिगेंड हैं ये सारे वीक लिगेंड्स माने जाते हैं। E N N O two negative, C N C O, ये सारे कैसे माने जाते हैं, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड माने जाते हैं। कैसे, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड। अब स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड का अभी हम काम देखेंगे कि वो करते क्या हैं, वो पेयरिंग करवाते हैं बच्चों। क्या करा देते हैं, पेयरिंग करा देते हैं इलेक्ट्रॉन की। मान लीजिए कोई ऐसे अलग अलग बैठा ना, ऐसे क्या है, कोई ऐसे अलग इलेक्ट्रॉन कोई बैठा है, तो क्या करा देगा भाई, तू यहाँ मत रुक, तू यहाँ इसके साथ पेयर अप हो। तो उसमें इतना दम है कि वो ये जगह खाली करवा देगा। मान लीजिए आप क्या हैं, आप डोन हैं कहीं के, आपकी चलती है बहुत ज़्यादा, तो आप क्या कहेंगे भाई ये सीट खाली कर, मैं यहाँ बैठूंगा और तू किसी और के साथ जाके बैठ। तो वो क्या करा लेते हैं, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड क्या करा देते हैं, पेयरिंग करा देते हैं, ठीक है। अब देखो कई बार आपको दिखेगा कि एन एच थ्री मतलब अमोनिया भी एक स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड के जैसे काम कर रही है। वो कब काम करती है वो ध्यान से देखना। अभी देखो अगर जो कोबाल्ट है, जो क्या है, जो कोबाल्ट है, अगर वो प्लस थ्री में है, किस में है, प्लस थ्री में, तो वहाँ पे अमोनिया एक स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड के जैसे काम करती है। अगर कोबाल्ट प्लस टू में है तो वो वहाँ पे वीक फील्ड के जैसे काम करती है। देखो जैसे जैसे ऑक्सीडेशन स्टेट बढ़ती जाती है, मान लीजिए वो प्लस फोर में हो गया, ठीक है, कोई प्लस फोर में हो गया, तो जैसे जैसे ऑक्सीडेशन स्टेट बढ़ती जाती है, मतलब ये चार्ज जो है पॉजिटिव का ये बढ़ता जाता है, तो वो चीज़ कैसी होना स्टार्ट हो जाती है, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड के जैसे बिहेव करना स्टार्ट कर देती है। तो जो कोबाल्ट है, कोबाल्ट के बाद कॉपर तो होता भी नहीं है वैसे भी, किसमें, प्लस थ्री में, निकल भी नहीं होता प्लस थ्री में, ठीक है। तो जितने भी ये प्लस थ्री में कोबाल्ट के बाद जितने भी वाले ये हैं, तो वो उसमें कैसे बिहेव करना शुरू कर देती है अमोनिया, एक स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड के जैसे। इतनी बात समझ में आई। प्लस टू में अमोनिया हमेशा किसी भी मेटल की प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में अमोनिया एक वीक फील्ड लिगेंड होगी। पर अब चलो बच्चों आप एक क्वेश्चन करेंगे अभी, साथ साथ सारी चीज़ें लिखेंगे आप, देखते हैं कौन जल्दी करता है। आपके पास एफ ई सी एन और इसका है सिक्स और चार्ज है यहाँ पे थ्री नेगेटिव, ठीक है। अब इसको सॉल्व करके दिखाओ कि इसमें क्या क्या चीज़ें हैं। आयरन की ऑक्सीडेशन स्टेट देखो, ये है छः नेगेटिव, इसका कितना है, क्योंकि एक सी एन पे एक नेगेटिव होता है, छः है तो छः नेगेटिव। ऊपर पहले ही कितना चार्ज दिखाया हुआ है, तीन नेगेटिव, तो कट जाएगा ये, ठीक है। ऑल ओवर तब नेगेटिव और नेगेटिव है तो उनका डिफरेंस निकाल लिया जाता है, तो कितना आ जाएगा, तीन का डिफरेंस है तो यहाँ प्लस थ्री लिख दीजिए, ठीक है। क्या लिख लीजिए, प्लस थ्री, ठीक है। अब देखो इसका एटॉमिक नंबर होता है छब्बीस, कितना होता है, छब्बीस एटॉमिक नंबर होता है आयरन का। अब इसकी कॉन्फ़िगरेशन लिखें तो क्या आ जाएगी, थ्री डी सिक्स और फोर एस टू, ठीक है ना। अब क्या करें, प्लस थ्री है ऑक्सीडेशन स्टेट, इसमें से तीन इलेक्ट्रॉन बाहर निकालें तो क्या आ जाएगी, ये बन जाएगा थ्री डी फाइव, क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से निकाला, दो यहाँ से, तो थ्री डी फाइव बच गया। अब इसको भर लीजिए किसमें, डी वाले में भरें, कितना आ जाएगा, ये पांच आपको इसमें इलेक्ट्रॉन डालने हैं, एक दो तीन चार और ये पांच डाल दिए। यहाँ पे एस वाला खाली होगा और यहाँ पे कौन सा, पी के खाली होंगे, हमने डाल दिए, ठीक है। ये अपना है थ्री डी वाला, ये फोर एस है और ये फोर पी है, है ना। अब क्या है, सी एन है, सी एन एक ऐसी लिगेंड होती है, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड। देखो सी एन कैसी है, एक स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है ना, तो आप क्या करेंगे, पेयरिंग करवाएंगे। क्या करेंगे, पेयरिंग करवाएंगे। देखो आप क्या कहेंगे, ये वाला जो इलेक्ट्रॉन है, ये वाला, अब भाई तू इसको सी एन कहेगा निकलो यहाँ से, खाली करना है ये कमरा, ये उठ के इसके पास चला जाएगा, चला गया, ये कमरा हो चुका है खाली, अब इसको खाली समझो, ठीक है। अब इसको भी उठा के फेंकेगा इस वाले को, भाई तू भी निकल यहाँ से, खाली कर इस कमरे को, खाली हो गया, इसको भेज देगा इस वाले के पास, आप यहाँ पेयरिंग कराओ, ठीक है। इसको यहीं छोड़ देगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, क्योंकि छः खाली चाहिए थे, दो यहाँ पे हो गए, तीसरा ये, चौथा, पांचवा और ये छठा, छः हो गए।
दो ये, तीन, चार, पाँच और छः छः कमरे खाली हो चुके हैं तो और कोई दिक्कत नहीं। तो सी एन भी तो क्या देता है, दो इलेक्ट्रॉन। तो देखो दो यहाँ भर दो, दो यहाँ, छः है ना, तो आपको बारह इलेक्ट्रॉन ऐसे भर देने हैं, भरे गए। अच्छा कन अब देखो हाइब्रिडाइजेशन क्या हो गई, दो डी के, एक एस का और पी थ्री, समझ गए। अब बताओ यहाँ पे क्या कोई अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है? बिल्कुल है, एक इलेक्ट्रॉन बाकी है, एक इलेक्ट्रॉन बाकी है ना, तो ये क्या होगा, पैरामैग्नेटिक। ये भी क्या होगा, पैरामैग्नेटिक। इसकी मैग्नेटिक मोमेंट बताओ, मैंने कहा था आप क्या पुट कर देंगे, under root N N plus two, यही होगा। इसमें कितने हैं, एक इलेक्ट्रॉन, ये भी one plus two under root, तो कितना आ जाएगा आपका आंसर 1.8 या 1.9। और शॉर्ट हमने क्या किया है कि अगर एक इलेक्ट्रॉन है तो उस पर पॉइंट लगा के 8 या 9 लिख दीजिए, ये आ गया, ठीक है। अच्छा स्पिन कैसे निकालेंगे, स्पिन है इसकी हाफ क्योंकि एक ही इलेक्ट्रॉन है, और spin multiplicity two S plus one, ये क्या बताएंगे, मैंने कहा था जितना इलेक्ट्रॉन है उसमें एक ऐड कर दीजिए, तो स्पिन मल्टीप्लिसिटी कितनी हो जाएगी, दो, ठीक है, निकाल लीजिए बेशक से, दो ही आएगी, ठीक है। तो टू एस प्लस वन मतलब टू लिखिए, स्पिन की वैल्यू पुट करिए, हाफ और प्लस में वन, क्या आ जाएगा, टू, ठीक है ना, समझ गए। तो आपसे क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं बच्चों, ध्यान देना। आपको लिखेंगे भाई निकल टू पॉजिटिव फॉर्म में है, किसमें है, निकल टू पॉजिटिव फॉर्म में, उसकी रिएक्शन कर दी गई है के सी एल के साथ, किसके साथ, के सी एल के साथ। तो एक कंपाउंड बना है ए बी सी, जो भी लिख के देगा ए बन गया है, और फिर उसको एक्सेस ऑफ के सी एल के साथ रिएक्ट कर दिया गया है, तो जो कंपाउंड है, जो कॉम्प्लेक्स है, वो बताइए आपका क्या बना है, ठीक है। तो देखो एन आई टू पॉजिटिव है, एन आई टू पॉजिटिव है, और यहाँ पे सी एल है, तो लीगेंड तो सिर्फ सी एल ही होगी, तो N I N I C L two बना दो, क्या बना दो, N I C L two. अब क्लोरीन बढ़ा दिया गया है, निकल टू पॉजिटिव में ही रखना है, निकल टू पॉजिटिव में रखना है, क्या बढ़ा दिया गया बच्चों, क्लोरीन बढ़ा दिया गया है। तो अब क्या कर दोगे, इसको चार कर दोगे, क्या कर दोगे, फोर कर दोगे, कितना, फोर कर दोगे, और निकल रहना चाहिए टू पॉजिटिव में। तो देखो ये है चार नेगेटिव, ये है दो पॉजिटिव, ऑल ओवर चार्ज कितना बचा, दो नेगेटिव अभी बचा हुआ है, तो कॉम्प्लेक्स पे कितना चार्ज दिखा दोगे, दो नेगेटिव, तो ये कॉम्प्लेक्स बन गया। अब इसकी सारी चीज़ें बना के बताओ मुझे कि इसकी हाइब्रिडाइजेशन क्या है, सारी चीज़ें बताओ, लिखो। कॉन्फ़िगरेशन क्या होती है, निकल का एटॉमिक नंबर है अट्ठाईस, कितना है बच्चों, अट्ठाईस इसका एटॉमिक नंबर है। कॉन्फ़िगरेशन क्या होगी, three D eight four S two, यही है three D eight four S two. अब कितने, दो पॉजिटिव, मतलब दो इलेक्ट्रॉन निकाल दो, बाहर निकल गए। तो यहाँ पे अब आठ इलेक्ट्रॉन आपको भरने हैं, किसमें, डी के ऑर्बिटल में आपको कितने, आठ भर दो, एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ, ठीक है। देखो क्लोरीन एक वीक लिगेंड होती है, आपको पता है, देखो यहाँ कहीं है, देखो वीक लिगेंड है तो पेयरिंग तो कराने से रही, पेयरिंग नहीं कराएगी। तो डी के बाद बच्चों यहाँ कौन आता है, एस आता है, फोर एस आता है, फिर कौन आ जाएगा, ये पी आ जाएगा, ठीक है ना।
अब कितने ऑर्बिटल खाली चाहिए? चार लिगेंड है। कितनी है? चार। चार है। तो देखो चार खाली है ना, तो ये एक, ये दो, तीन और चार, क्योंकि एक लिगेंड एक लोन पेयर, एक पेयर देती है इलेक्ट्रॉन का। तो आप ये चार हो गए, हाइब्रिडाइजेशन क्या हो गई? ये एस और ये पी के तीन, तो एस पी थ्री। और एस पी थ्री किसकी हाइब्रिडाइजेशन होती है बच्चों? टेट्राहेड्रल। तो ये कौन सी स्ट्रक्चर है? टेट्राहेड्रल। समझ में आ गया आपको? ठीक है। आपके पास बच्चों निकल है, निकल है, निकल तब भी, निकल भी हो सकता है, ये कोई भी और भी हो सकता है, कोई, कोई भी हो सकता है। अगर वो डी एट कॉन्फ़िगरेशन में है, मतलब जिसकी भी क्या कॉन्फ़िगरेशन हो, डी एट कॉन्फ़िगरेशन तब भी आती है। तो अगर स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड होती है बच्चों, क्या होगी? स्ट्रॉन्ग फील्ड अगर लिगेंड होगी तो स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्स बनेगा। कैसा? स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्स। अगर डी एट कॉन्फ़िगरेशन है, डी एट कॉन्फ़िगरेशन है और स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है तो स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्स बनेगा। समझ गए? पर अगर इससे उल्टा है, डी एट कॉन्फ़िगरेशन है, वीक फील्ड लिगेंड है, वीक फील्ड लिगेंड है तो टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्स बनेगा। समझ गए? बहुत काम की बात है, याद होनी चाहिए। जैसे एक क्वेश्चन बताना, आपके पास है एन आई सी ओ और इसका है फोर टाइम्स, ठीक है, कोई और कोई चार्ज नहीं है। क्या है? कोई चार्ज नहीं है। तो निकल कितना होता है? निकल होता है बच्चों आपको पता है D eight, three D eight और फोर एस टू, ठीक है। और कोई यहाँ पे कोई चार्ज, और बच्चों जो कार्बोनिल होता है, जो सी ओ होता है, उस पर भी कोई चार्ज नहीं होता और कॉम्प्लेक्स पे भी कोई चार्ज है नहीं। तो निकल किसी ऑक्सीडेशन स्टेट में नहीं है, निकल जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट में है, क्योंकि ये भी न्यूट्रल है और कॉम्प्लेक्स पे भी कोई चार्ज नहीं दिखाया गया, तो निकल किसमें? जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट में। तो अब देखो, अब ये करेगा क्या? सी ओ एक स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है, आपको दिखाई दे रहा सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, है ना। तो अभी मैंने बोला था अगर डी एट कॉन्फ़िगरेशन हो और स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड हो तो वो स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्स बनाएगा। बच्चे यही गलती करते हैं कि सर ने, मैडम ने, मास्टर ने तो ये बताया था D eight configuration, strong field ligand तो स्क्वायर प्लेनर। तो प्यारे बच्चों एक बार ध्यान से देखो, अगर ये डी एट, सिर्फ क्या डी एट है, ये भी तो दो इलेक्ट्रॉन है। आप ये बनाएंगे कि मान लो भाई आपने क्या बना लिया, आपने ये डी ऑर्बिटल बना लिया, ठीक है, आपने ये आठ इलेक्ट्रॉन यहाँ सबको दे दिए, ठीक है ना, ये आठ इलेक्ट्रॉन मतलब टोटल भर दिए, आठ हो गए होंगे ना, पाँच छः सात आठ, ठीक है। और यहाँ पे दस, ये दो और यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन एस में है, तो ये एक स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है, ये खाली कराएगा, ये इसको धक्के मारेगा, निकल भाई यहाँ से, और वो इस डी में पहुंचा देगा इसको। तो क्या अब ये डी एट कॉन्फ़िगरेशन बची? नहीं, कितनी हो गई? डी टेन, डी टेन। और मैंने क्या बोला? D eight configuration, D eight configuration strong field ligand, तो स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्स बनेगा। तब डी टेन होगा, तब ऐसा नहीं होगा, ठीक है, वो भी ध्यान रख लेना।